हमारे सभी दर्शकों को सादर प्रणाम, जय श्री कृष्ण। आज का हमारा विषय है विवाह में बार बार विघ्न आना। ऐसा योग जिसके प्रभाव से विवाह नहीं हो पाता है, उसमें कोई न कोई विघ्न हमेशा आता रहता है। जब भी विवाह की बात करते हैं, कोई न कोई ऐसी बात आ जाती है कि विवाह में व्यवधान उत्पन्न हो जाता है। और जिस व्यक्ति की कुंडली में, चाहे लड़का हो चाहे लड़की, उसकी कुंडली में इस प्रकार का योग है तो उसके मन में भी बार-बार बदलाव आता है और फिर उस कारण से भी विवाह में देरी होती है। तो आज एक नए योग को समझेंगे। यदि आज आप पूरा वीडियो देखेंगे तो एक बहुत ही सरल सुंदर जानकारी आपको मिलेगी और इसको आप आसानी से समझ सकते हैं। आप अपनी लग्न कुंडली खोलें और देखें। तीन स्थितियां आपको समझनी है। एक तो आपकी लग्न कुंडली क्या है, दूसरी आपकी चंद्र कुंडली क्या है, और तीसरी स्थिति सप्तम भाव का स्वामी कौन सा ग्रह है। तो आप अपनी कुंडली खोलें और कुंडली से ही समझ सकते हैं, लग्न कुंडली से ही इस योग को समझ सकते हैं। चंद्र कुंडली भी वैसे देखने की आवश्यकता नहीं है। तो सबसे पहली स्थिति तो यह देखें कि लग्न का स्वामी कौन सा ग्रह है। सबसे पहली स्थिति लग्न का स्वामी, आपकी जो कुंडली है, डी वन चार्ट है, लग्न कुंडली है, उसमें लग्न में क्या राशि लिखी हुई है, उसका स्वामी कौन सा ग्रह है, पहली स्थिति। दूसरी स्थिति आप यह देखें कि आपकी राशि क्या है, अर्थात आपकी जन्म राशि, आपकी कुंडली में चंद्रमा किस अंक पर लिखा हुआ है, आपकी चंद्र राशि क्या है, दोनों को देखें सबसे पहली स्थिति। और फिर बाद में देखें कि सप्तम भाव का स्वामी कौन सा ग्रह है। तो आपकी राशि का स्वामी, आपकी कुंडली में जो आपकी राशि है उसका स्वामी कौन सा ग्रह है, और आपकी कुंडली में लग्न में क्या अंक लिखा है उसका स्वामी कौन सा ग्रह है, और तीसरी स्थिति आपकी कुंडली में सप्तम भाव में कौन सा अंक लिखा हुआ है उसका स्वामी कौन सा ग्रह है। और अंत में इसी वीडियो में एक उपाय भी बताऊंगा, यदि उसे करेंगे तो विवाह में थोड़ी सी सुविधा रहेगी, जल्दी हो जाएगा आपका काम, जल्दी हो जाएगा, विवाह में अड़चन फिर नहीं आएगी।
तो इस स्थिति को समझने के लिए मैं हमेशा बताता हूँ, आप चाहें तो कोई भी वीडियो देख सकते हैं। यदि आज आप पहली बार इस चैनल को देख रहे हैं तो नीचे सब्सक्राइब का लाल बटन है, उसे अवश्य दबाएं। इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो आने वाले समय में भी और भी जो भी जानकारी मैं दूंगा आप तक समय पर पहुंच पाएगी। तो जैसे मेष राशि है, उसका स्वामी मंगल होता है। एक नंबर मेष राशि, उसका स्वामी मंगल होता है। दो नंबर वृषभ राशि, उसका स्वामी शुक्र होता है। तीन नंबर मिथुन राशि, स्वामी बुध। चार नंबर कर्क राशि, स्वामी चंद्रमा। पाँच नंबर सिंह राशि, स्वामी सूर्य। छः नंबर कन्या राशि, स्वामी बुध। सात नंबर तुला राशि, स्वामी शुक्र। आठ नंबर वृश्चिक राशि, स्वामी मंगल। नौ नंबर धनु राशि, स्वामी गुरु। दस नंबर मकर राशि, स्वामी शनि। ग्यारह नंबर कुंभ राशि, स्वामी शनि। बारह नंबर मीन राशि, स्वामी गुरु होता है। तो इसको आप समझ लेंगे तो सारी स्थितियां अपने आप समझ में आ जाएगी। तो सूत्र क्या है, इसको समझें, ध्यान से देखें, इस इस विषय को समझें कि आपकी जो कुंडली है उसमें लग्न का स्वामी और आपकी राशि का स्वामी दोनों सप्तम भाव में बैठे हों। पहली स्थिति, आपकी कुंडली में जो लग्न का स्वामी है वह सप्तम भाव में बैठा हो और आपकी कुंडली में आपकी जो राशि है, चंद्र राशि, चंद्रमा जिस अंक पर बैठा हुआ है उस अंक, उस राशि का स्वामी भी सप्तम भाव में हो। पहली स्थिति तो यह रही। और दूसरी स्थिति, सप्तम का स्वामी कुंडली में बारहवें भाव में बैठा हो। यह स्थिति बहुत खराब होती है। ऐसी स्थिति में फिर बार-बार विघ्न आते हैं। हालांकि ऐसे व्यक्ति के पास पैसे की कोई कमी नहीं रहती है, आर्थिक स्थिति अच्छी है, सारी स्थितियां अच्छी है, लेकिन विवाह में विघ्न आते हैं। तो सूत्र क्या है, आपकी राशि का स्वामी और आपकी कुंडली में जो लग्न का स्वामी है वह दोनों सप्तम भाव में बैठ जाएं और सप्तम का स्वामी बारहवें भाव में बैठ जाए, तब ऐसा योग बनता है। और ऐसी स्थिति में फिर समस्या रहती है। तो कुंडलियों में इस प्रकार के योग भी बनते हैं। जो कुंडली है उसमें इस प्रकार के योग भी बनते हैं और वे दिखने में सामान्य से लगते हैं, क्योंकि लग्न का स्वामी यदि सप्तम भाव में हो तो यह लग्न का स्वामी केंद्र में हो तो अच्छी स्थिति ही होती है, लेकिन फिर भी विघ्न आते हैं। और इसके साथ में चंद्र राशि का स्वामी भी अगर सप्तम भाव में आ जाए और सप्तम का स्वामी बारहवें भाव में बैठ जाए तो यह स्थिति ठीक नहीं होती है। इससे हम यह समझ सकते हैं कि अब कहीं न कहीं विवाह में विघ्न आएगा, बातचीत करेंगे फिर भी काम नहीं हो पाएगा। अब उपाय क्या करें? आप यह देखें कि आपकी कुंडली में पंचम का स्वामी कौन सा ग्रह है और नवम का स्वामी कौन सा ग्रह है। सबसे पहले तो यह देखें कि भाग्य स्थान नवम भाव का स्वामी यदि छठे, आठवें, बारहवें भाव में नहीं है तो उसका रत्न अवश्य धारण करें। दूसरी स्थिति, यदि भाग्य स्थान का स्वामी नवम भाव का स्वामी यदि छठे, आठवें, बारहवें भाव में बैठा हुआ है तो आप पंचम भाव के स्वामी, पांचवें भाव के स्वामी का रत्न अवश्य धारण करें। पंचम भाव का जो भी स्वामी है उसका रत्न धारण करेंगे तो आपको लाभ मिलेगा, शीघ्र विवाह होगा और यह समस्या जो बार-बार आ रही है समाप्त हो जाएगी। तो यह जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो इसे शेयर अवश्य करें और इस चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।